ओम श्री साई राम। भगवान के चरण कमलों में खुद को समर्पित करते हुए सारे भाई बहनों दर्शकों को मेरा प्यार भरा Sai Ram Sri Sathya Sai media centre के स्टूडियो से। अप्रैल 24 एक ऐसा दिन है जो हर भक्त के हृदय में, हर भक्त के दिल को कई कई प्रकार छूता है। किसी के दिल में भगवान की शारीरिक अनुपस्थिति के कारण भूकंप में फैल जाता है, तो किसी के दिल में भगवान की चिंतन करते हुए, इस दिन को याद करते हुए एक आत्मनिरीक्षण की यात्रा शुरू हो जाता है। तो किसी और के दिल में भगवान ने ऐसा क्यों किया, इस दिन का क्या अर्थ है, इस दिन को हम कैसे समझें। मुझे लगता है हम कभी भी इस आराधना दिवस का महत्व पूर्ण तरह, पूर्णतः से इसका क्या महत्व है कभी भी हम जान नहीं पाएंगे, कभी भी हम पहचान नहीं पाएंगे, क्योंकि ये हमारे सोच विचार, हमारे मन से परे हैं कि भगवान के हर लीला वो तो हमारे मन की बात नहीं है। शुरू होने के पहले मैं सारे हमारे डिस्कशन के सदस्यों के साथ आपका परिचित कराता हूँ। हमारे साथ हैं भैया गणेश जी, के एम गणेश, जो भगवान के यूनिवर्सिटी में डिपार्टमेंट ऑफ केमिस्ट्री में रिसर्च एसोसिएट हैं। कार्तिकेय द्विवेदी, द्विवेदी जी हैं जो Sri Sathya Sai सेंट्रल ट्रस्ट में कार्यरत हैं, और प्रज्वल क्षेत्री हैं जो भगवान के डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स यूनिवर्सिटी में डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स में रिसर्च स्कॉलर हैं। इन सब लोगों ने अनेकों तरफ, अनेकों तरह भगवान की उपस्थिति का अनुभव किया है और इनके अनुभव से, इनके आत्मनिरीक्षण की यात्रा से चलिए हम कुछ जानने का प्रयास करते हैं। तो बताइए गणेश जी, आपके साथ शुरू करते हैं। वो दिन अप्रैल 24 का दिन आप इधर थे, तो आपका क्या अनुभव रहा उस दिन का? आपके दिल में क्या व्यतीत हो रहा था उस दिन?
वो दिन मैं कभी भी नहीं भूल सकता हूँ, क्योंकि उस दिन चौबीस अप्रैल लगभग पौने आठ या सात पचास के समय ये समाचार हमें पता चला। उस समय एक्चुअली मैं हॉस्टल क्वाड्रेंगल में एक्सरसाइज कर रहा था मैं, और उस समय मैं एक आसन कर रहा था, शीर्षासन बोलते हैं। तो उसी समय एक भैया थे रिसर्च स्कॉलर, वो आके बोले कि स्वामी हैज़ लेफ्ट the body.
तो बोलते हैं ना कि धरती पलट जाता है। लिटरली मैं उसी आसन में था और जब मैं न्यूज़ सुना तो एक तरह का मैं स्तब्ध हो गया। मैं मतलब क्या ऐसा भी हो सकता है? क्या हम बोलते हैं ना कि हम कभी ये सोच नहीं सकते कि ऑक्सीजन के बिना हम लोग रह सकते हैं। ये विचार कि स्वामी चले गए हैं, ये कभी हम लोग अंदर में आने, कभी मतलब वो अंदर कभी भी हमने अंदर आने नहीं दिया अपने दिमाग में। पर ये जब न्यूज़ के तौर पे आया और क्या ये सच है, मतलब शौक बोलते हैं ना, मैं क्या सोच रहा था कि बाबा कई दिनों कई हफ्तों से अस्पताल में हैं और ये हमें पता है कि बाबा कितने सारे डिवोटीज़ लोग के you know you know disease बीमारियों को लेते हैं, क्योंकि ये सिद्ध पुरुष और अवतार करते ही हैं। और हमें लगा कि मुझे एक्चुअली लगा कि बाबा ऐसे ही कुछ लीला कर रहे हैं जहाँ की एक बहुत बड़े सोसाइटी या कंट्री एट that level वो कुछ डिजीज़ अपने ऊपर लिए हैं और अस्पताल से जब आएंगे तो पूरा हेल्दी होके आएंगे, क्योंकि हम लोग हमने हमने सुना है कि उन्नीस सौ चौंसठ में बाबा गुरु पूर्णिमा के समय डिस्कोर्स दिए थे, उन्होंने एक हफ्ता के लिए उनका आधा शरीर पैरालिसिस था और बाबा ने फिर पानी छिड़का था और बाबा ने बोला कि लेफ्ट लेफ्ट साइड बाबा का पैरालिसिस था गुरु पूर्णिमा के समय।
गुरु पूर्णिमा।
और बाबा ने एक रेवलेशन दिया था कि जब भरद्वाज ऋषि आए थे कैलाश तो एक हफ्ता तक शिव पार्वती नृत्य कर रहे थे, तांडव कर रहे थे और भरद्वाज मुनि एक हफ्ता तक इंतज़ार किया और एक हफ्ते बाद वो नीचे उतर के आ रहे थे, तब वो फिसल के गिर गए थे। तो शिव जी दौड़ के आते हैं और भरद्वाज मुनि से कहते हैं कि हालांकि पार्वती माँ ने आपको देखा था लेकिन उन्होंने अनदेखा कर दिया किसी कारणवश, क्योंकि वो नृत्य में इतने लग्न थे। तो जब मैं, मैं धरती पे आऊँगा और तुम्हारे वंश पे मैं जन्म लूँगा, तो ये एक आशीर्वाद था उनके लिए। और उसके बाद चूंकि पार्वती माँ ने एक हफ्ता देख के भी अनदेखा किया, तो जब मैं आऊँगा तो मेरा बायां शरीर का बायां भाग पार्वती का होगा, दायां भाग शिव का होगा, तो बायां भाग एक हफ्ते के लिए पैरालिसिस रहेगा। तो फिर बाबा ने राइट हैंड से अपने शरीर को क्योर करके एक रेवलेशन, तो हमें भी लग रहा था कि ऐसे ही। और कितने बार बाबा ने, बाबा का चेहरा फुला हुआ था, बाबा बोले थे किसी बच्चे का मम्स उन्होंने ले लिया था, और एक डिस्कोर्स में इन्होंने ये भी कहा था कि मैंने उस दर्द को पीछे कर दिया है ताकि मैं भाषण दे पाऊँ, क्योंकि इतना पीड़ादायक। तो हमें लगा कि ओके बाबा आएंगे अभी अस्पताल एक हफ्ता, क्योंकि बाबा ने क्लियरली कहा था कि 96 ईयर्स तक रहेंगे। तो जब ये न्यूज़ एक खबर आया तो शौक था। और फिर बाबा साढ़े तीन बजे बाबा का शरीर को कुलवंत हॉल लाया गया था और हम सब बाबा के शरीर के चारों तरफ हम बैठे थे उस दिन। तो एक चीज़ है, जब भी अवतार आते हैं तो एक उस समय जो समकालीन जो लोग होते हैं उनको तीन अमूल्य उपहार मिलता है, दर्शन, स्पर्शन, संभाषण का। और जब जब बाबा जब बाबा शरीर छोड़, जब राम आए थे, जब कृष्ण आए थे, जब शिरडी बाबा आए थे, तो और जब सत्य साई बाबा थे शरीर पे, तो उस समय के लोगों को एक ऐसा, ये जो दर्शनम, स्पर्शनम, संभाषणम कहते हैं, ऐसा उपहार मिलता है। अब अब हम मंदिर दौड़ के जाएंगे तो कहाँ, किसको देखेंगे? तो वो सब विचार था। तो बाबा, तो ये सब विचार अंदर से चल रहे थे। तो हालांकि हम कहते हैं कि यस, सबसे बड़ा कृतज्ञता तब होता है जब हम गुरु का आदेश को पालन करते हैं और उनके मैसेज को, उनके टीचिंग्स को हम अपने जीवन में उतारते हैं। वो जो 2-3 दिन था, 24, 25, 26, 27 सुबह तक, हम बस, मैं उस समय बस बाबा के शरीर को देख रहा था और अंदर से प्रार्थना कर रहा था कि बाबा ये क्या हो रहा है, मतलब आंसू आ रहे लेकिन नहीं आ रहे, यहाँ तक रुके जाए, क्योंकि ऐसा नहीं लग रहा बाबा चले गए, क्योंकि बाबा, बाबा ही जीवन का केंद्र है, अभी भी है। लेकिन ये जो अनुभव, क्योंकि मैं 2002 में स्टूडेंट के तौर पे ज्वाइन किया था और 2011 में 9 वर्ष बाबा का दर्शन किया, और हर समय मंदिर हम भागते थे बाबा का दर्शन के लिए, और कहीं संभाषण हो गया तो कहीं स्पर्शन हो गया, तो ये, ये जो एस्पेक्ट है जो अवतार, वो चला गया। तो पिछले 9-10 साल में हाँ बाबा का प्रेजेंस हमने महसूस किया, लेकिन जब भी लेकिन वो अभी ऐसा नहीं है कि जब बाबा, बाबा जब दर, अ, सपने में आते हैं तो अभी भी उतना ही आनंद होता है, लेकिन सपना आना हमारे हाथ में नहीं है, बाबा जब डिसाइड करते। लेकिन ये था कि पहले हम जब भी मंदिर जाते हैं तो पक्का स्वामी आए, आधा घंटा एक घंटा लेट हो गया, लेकिन मालूम है भगवान आने वाले हैं, तो गारंटीड था, वो चला गया। तो एक चीज़ का मुझे हमेशा एक सेटिस्फैक्शन रहा कि कभी मैंने दर्शन मिस नहीं किया, जब भी मौका मिला है मैं भागता था, और कहीं, कहीं भी बाबा को देख, जब तक बाबा अंदर नहीं आते हैं तब तक ये जो दृष्टि, मतलब एक तरह का आनंद, उस आनंद को मैं, अब वो आनंद नहीं रहेगा, बस ये इस प्रकार के विचार अभी भी, मतलब अभी भी मैं सोचता हूँ तो वो बाबा का जो दर्शन है ना, उसका आनंद का वर्णन हम कर नहीं सकते, वो अब नहीं मिलेगा।
उस
तो वही, वही रहा है, तो ये मेरा अनुभव रहा है बाबा के साथ।
कार्तिकेय जी, आप भी थे उस दिन।
ये सुन के मुझे बहुत ही दुख हुआ, क्योंकि स्वामी को मैंने एक अवतार के साथ साथ अपने परिवार के सदस्य के रूप में भी माना है। तो हमने सोचा कि अब स्वामी चले गए तो अब क्या होगा, कैसे मैं स्वामी से अपनी बात बातें रख सकूँगा, क्योंकि 2010 में जब मुझे एमबीए में यहाँ दाखिला मिला तो स्वामी का पहला पाद नमस्कार मुझे एमबीए के कोर्स के ही दौरान मिला। तो फिर मैं सोचने लगा कि ये सब अब मैं मुझे कैसे मिलेगा, अब मैं स्वामी से अपनी बात को कैसे रखूँगा। और आ, हमें बताया गया था हमारे प्रथम वर्ष वर्ष के दौरान कि आउटगोइंग बैच जो भी फाइनल ईयर स्टूडेंट्स रहते हैं उनको स्वामी एक सामूहिक साक्षात्कार, ग्रुप interview जिसे कहा जाता है, देते हैं और उन बच्चों को अपने आखिरी वर्ष में स्वामी की आरती करने का मौका भी साई कुलवंत हॉल में मिलता है। तो ये सारे सपने मेरे दिमाग में थे। इन सभी सपनों को मैं सोचे हुआ था कि जब मैं अगले वर्ष आऊँगा तो ये सब अवसर मुझे भी मिलेंगे। तो मेरे लिए एकदम स्तब्ध रहने वाला क्षण था जब मुझे समाचार मिला कि अब मैं स्वामी से कैसे जुड़ पाऊँगा, मैं ये सभी सभी चीज़ों को, क्योंकि अब मैं जब वापस प्रशांति निलयम जाऊँगा अपने फाइनल ईयर के लिए और या मेरे बाकी के जीवन में मैं स्वामी के शारीरिक रूप को कभी भी उनका दर्शन नहीं कर पाऊँगा। तो मनुष्य के रूप में जो अवतार का आगमन हुआ तो वो मनुष्य रूप अब हमारे हमसे दूर चला गया, तो उसका दुख तो हमारे मन में बहुत था।
गणेश जी, आप जब बता रहे थे कि आपको ऐसा नहीं लगा कि अब भगवान शरीर सच में स- अ, शरीर छोड़ने वाले हैं, क्योंकि मुझे भी ऐसा ही लगा, ऐसा ही लगा। मुझे तो चौबीस अप्रैल का दिन मुझे लगा अब ये लीला एक कुछ चल रहा है, और you know जैसे हमने सुना है कि शिरडी बाबा भी तीन दिन के लिए अपने शरीर छोड़ के चले गए थे और वापस आ गए। तो मैं तो सोच रहा था कि अब मैं एक बहुत सुंदर लीला देखने वाला हूँ, अब स्वामी आने वाले हैं, अब पता नहीं क्या होगा, है ना, कैसा चमत्कार होगा, और ये सत्य साई मूवमेंट में पता नहीं कैसा एक नया स- स्फूर्ति अ, पूरे मूवमेंट को मिल जाएगी। मुझे तो ऐसा ही लग रहा था कि मैं मैं इसलिए हर मोमेंट मंदिर में था क्योंकि मुझे लग रहा था कभी भी पता नहीं क्या हो सकता है, स्वामी आ जाएंगे। क्योंकि मैंने भी अपने जीवन में स्वामी की अ, शारीरिक अनुपस्थिति का कभी भी अ, एक अ, अम, कल्पना भी नहीं किया था, क्योंकि you know जीवन था कि स्वामी के साथ बिताएंगे।
कल्पना।
सच में वो धक्का मेरे दिल को ओनली ट्वेंटी सेवेंथ को लगा जब स्वामी के शरीर को अ, धरती के अंदर जब स्वामी को अ, की हाँ, स्थापित किया
स्थापित किया गया।
समाधि समाधि दी।
गया, तब भी मुझे लगा कि ये क्या सच में स्वामी चले गए, तब मुझे क्या करना है, भी मेरे जीवन में क्या क्या मतलब है।
समाधि में। हम्म।
तो वो मैंने बहुत रोया। लेकिन जब उस दिन तक मैंने कभी विश्वास नहीं किया था कि ये होने वाला है। लेकिन बाद में जब इस दिन के बारे में मैं सोचता गया, सोचता गया, छः महीने, एक दो साल इसके बारे में बहुत सारे अ, मनन चिंतन हुआ, और तब मुझे लगा कि ये जो भगवान ने किया, ये ऐसा कुछ सडन चीज़ नहीं था, ये सब उनकी अ, प्लान था, उनकी मास्टर प्लान था। और अगर हम देखें तो जैसे आपने कहा कि भगवान कुछ भी अपने लिए तो करते नहीं है, तो जब भी भगवान ने अपने शरीर में कुछ भी अ, पीड़ा महसूस किया है, ये दूसरों के लिए ही किया है। हमने कई अ, ऐसे दृष्टांत हमने देखे हैं अपने जीवन में। तो मुझे, मुझे लगा कि ये, ये एक ऐसा चैप्टर था भगवान के अ, जीवन में कि हमको पता ही नहीं कि कितने लोगों की पीड़ा, कितने लोगों के जन्मों के दुख, जन्मों के अ, उनके अ, अ, पाप, उनके निवारण के लिए भगवान ने ये अपने शरीर को शहीद कर लिया।
कर्म। जिस तरह भोलेनाथ ने हालाहल का ग्रहण किया था, उसी प्रकार बाबा, बाबा शिव हैं, भोलेनाथ हैं, उसी तरह।
एग्जैक्ट उसी तरह, उसी तरह सी भोलेनाथ जब वो विष निकला समुद्र मंथन से, भोलेनाथ को पूरा विष खुद पी जाना था। उनको एक भी चिंता नहीं थी कि अगर मैं, मैं, मैं भी अगर ध्वंस हो जाऊं तो उसको, उनको उस, उसकी परवाह नहीं थी।
उसकी भी चिंता नहीं थी।
ये, ये तो मदर पार्वती जाकर उनके गर्दन को पकड़ लिया, इसलिए वो नीलकंठ हो गए, नहीं तो वो, उसको, उनको संसार के लिए वो कुछ भी कर सकते हैं।
नीलकंठ हो गए। हाँ, कुछ भी करने को तैयार,
और भगवान ऐसे ही थे। तो मुझे लगा जैसे इवन यीशु पिता, you know, उ-, उ-, उन्होंने अपने शरीर को रक्ताक्त करके वो, वो लोहे के कील उनके शरीर में डाला गया और फिर भी वो मुस्कुरा, मुस्कुरा कर you know लोगों लोग भगवान से प्रार्थना कर रहे थे, इन लोगों को क्षमा कीजिए। और उस, उस, अ, अ, एक चीज़ जो, जो यीशु पिता ने किया वो, वो पता नहीं कितने लोगों को उद्धार किया। तो मुझे लगा कि स्वामी अंतिम में एक ऐसा चीज़ कर गए कि सारे विश्व की आध्यात्मिक उन्नति के लिए, आध्यात्मिक चेतना की, को बढ़ाने के लिए उन्होंने एक ऐसी, अ, स्टेप, ऐसे कदम उन्होंने उठाया।
ऐसा कदम उन्होंने लिया।
और उस बारे में हम जब भी सोचते हैं तो ऐसा ही लगता है कि अब हमें क्या करनी चाहिए। भगवान
क्योंकि इसके पश्चात भी अगर हमारा आंख नहीं खुलता है ना, तो फिर मीन अगर बा, बाबा को ऐसा भी कदम उठाना उठाना पड़े, क्योंकि उनके एक एक उपन्यास में उन्होंने कहा था कि मैं कितना भी बोलो तुम लोग अभ्यास में नहीं ला रहे हो, तुम प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो, तो और बहुत दुख के साथ बाबा ने कहा था। लेकिन अगर इतना सब होने के बावजूद अगर हम नहीं जागेंगे तो फिर फिर इसका इसका क्या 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 कहेंगे इसके इसके बारे में?
एक 2002, अ, दो में एक घटना हुआ था जब, अ, भगवान सुबह सुबह interview रूम में थे और, अ, भगवान के साथ, अ, 3-4 रिसर्च स्कॉलर्स थे।
हम्म हम्म जी।
अ, उन दिनों रिसर्च स्कॉलर को स्वामी बहुत, अ, अवसर देते थे सेवा करने का।
हम्म
और उन्होंने देखा कि उस दिन स्वामी बहुत ही शांत थे। स्वामी, स्वामी कुछ भी, अ, अ, बच्चों के साथ वार्तालाप नहीं कर रहे थे।
नहीं करे।
स्वामी बस आंख बंद करके जैसे स्वामी किसी और दुनिया को चले गए थे, स्वामी इस दुनिया में नहीं थे।
हम्म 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 हम्म
और पूरा बहुत ही शांत वातावरण था।
हम्म
और ऐसे 10 मिनट 20 मिनट चला गया और उसके कुछ और बच्चे आए जो पहले नहीं आए थे क्योंकि वो मॉर्निंग 6:30 था।
हम्म
और 45 मिनट्स के बाद, 45 मिनट के बाद जब स्वामी आए तो स्वामी ने कहा, मालूम है आज क्या दिन है, आज का डेट क्या है? तो उन्होंने कहा, स्वामी आज, अ, 6 अगस्त है स्वामी। तो क्या हुआ था इस दिन? तो स्वामी के जीवनी में 6 अगस्त को क्या हुआ था, किसी को कुछ, अ, आंसर नहीं मिला। तो स्वामी ने कहा, भूल गए, 6 अगस्त को हिरोशिमा में एटम बॉम्ब गिरी थी।
और अब ये वो दिन है जब हजारों बच्चे उसी स्थान पर एकत्र होके भगवान की प्रार्थना कर रहे हैं, भगवान को प्रेयर कर रहे हैं कि भगवान विश्व में ऐसी दुर्घटना फिर से ना हो। ये उनकी प्रार्थना थी। स्वामी ने कहा मैं उधर गया था उन लोगों की प्रार्थना को स्वीकार करने के लिए।
वाह।
तब मुझे लगा कि अगर हम देखें तो 2011 में वो मार्च अप्रैल में जापान में फुकुशिमा न्यूक्लियर रिएक्टर का बहुत बड़ी दुर्घटना हुई थी, बहुत बड़ी दुर्घटना।
या इनफैक्ट समुंदर पूरा देश के मतलब अंदर आ, आ चुका था।
या मुझे लगा हमको पता ही नहीं स्वामी ने कैसे कैसे कितने लोगों को किस प्रकार से उनके जीवन आ, की रक्षा की है। उस भगवान को हमारे जीवन में हम अब कैसे आ, अनुभव करें अंतर मन में। मुझे लगता है ये आराधना दिवस का एक विषय हो सकता है। प्रज्वल जी, आपके लिए कैसा रहा है?
तो आज से लगभग नौ साल पहले मैं परती आया था और स्वामी के विश्वविद्यालय में, यूनिवर्सिटी में प्रवेश परीक्षा के लिए आया था और किसी कारणवश मैं उस प्रवेश परीक्षा को पास नहीं कर पाया और मैं बहुत हताश, निराश कुलवंत हॉल में भजन के लिए बैठा था और डिवोटी कक्ष में बैठा था और भजन हो रहे थे और संयोगवश उस दिन 24 अप्रैल का दिन था। तो स्वामी के विश्वविद्यालय में प्रवेश करने मेरा का एक ही मकसद था, वो था भजन। मुझे उतना पढ़ाई में कुछ इंटरेस्ट नहीं था, मुझको सिर्फ भजन गाना था, सिर्फ भजन गाना था। तो मैं वहाँ पे बैठा था और भजन चालू हुए और मुझे, मैंने देखा कि भजन स्टूडेंट्स गा रहे थे और वो देख के, वो सुनकर मैं रो पड़ा। मैं रो पड़ा और उस दिन मैंने एक प्रार्थना की थी स्वामी को कि स्वामी, अगर मैं आपके सामने सिर्फ, मुझको सिर्फ एक अवसर दीजिए आपके सामने बैठ के गाने का, मुझे और इस जीवन में कुछ भी नहीं चाहिए, सिर्फ एक अवसर चाहिए। तो उसके तीन साल बाद स्वामी के असीम कृपा से मुझे स्वामी के विश्वविद्यालय में प्रवेश मिला, एडमिशन मिला और उसी साल मुझे भजन ग्रुप ज्वाइन करने का भी बहुत बड़ा अवसर मिला। और उस, उससे आज तक छः साल हो गए। मैंने स्वामी से सिर्फ एक अवसर की प्रार्थना की थी, उन्होंने मुझे छः सालों के अवसरों का आशीर्वाद इस तरह से दिया था। तो 24 अप्रैल इसलिए मेरे जीवन में बहुत खास है क्योंकि मैं, मेरा जो, मैं, मेरा जो इच्छा था, मेरा जो विश था, जो स्वामी ने इस तरह से फुलफिल किया उस, इसी दिन 24 अप्रैल के दिन, और इस, इसके कारण मैं उनको कृतज्ञता अर्पण करने के अलावा कुछ भी नहीं कर सकता।
तो जब हम कहते हैं ना कि बाबा चले गए ऐसे बोलना नहीं चाहिए क्योंकि बाबा है बाबा कभी नहीं अगर बाबा चले गए तो ब्रह्मांड बंद हो जाएगा ब्रह्मांड ही।
सब कुछ खत्म।
तो ये जो कहते हैं कि फिजिकल जो बा, बाबा का शरीर था तो कभी कभी ऐसा नहीं कि बा, बाबा झटके से अचानक चले गए थे क्योंकि एक तरह बाबा पहले से बोल बोल बोलना शुरू कर दिए थे कि तुम भी भगवान हो। इनफैक्ट जब स्वामी पचहत्तर साल के हुए तब उन्होंने पाद नमस्कार बंद कर दिया था।
बंद कर दिया।
तुम भगवान हो। लेकिन जब मैं 2010 का अगर मैं आ, बात करूँगा तो मेरा मेरे साथ एक एक एक्सपीरियंस है जब बाबा ने कैसे एक एक प्रकार का ट्रेनिंग उन्होंने दिया। जब भी हम लोग दर्शन भाग के जाते हैं तो हम लोग का फर्स्ट लाइन किसी भी डिवोटी से आप बोलिए फर्स्ट लाइन सबसे मतलब मोस्ट वैल्यूएबल है। तो ऐसा हुआ कि एक हफ्ता हो गया दो हफ्ता हो गया तीन हफ्ता तब मैं नोटिस करने लगा कि तीन हफ्ता हो गया एक महीना हो गया बाबा ने मुझे इधर देखा। बाबा जब देखते हैं ना तो उनका लेजर की तरह है। अगर आपको स्किप करना चाहते हैं आपको अगर छोड़ना चाहते हैं आपके बगल वाले पीछे वाले सबको देख लेंगे आपको और आपको पता रहता है कि बाबा ने आपको देखा है कि नहीं। तो ऐसा एक महीना हो गया तो फिर मैं उसके बाद जानबूझ के जल्दी आके बैठता था कि बाबा फिर अंदर से प्रार्थना होने लगा और धीरे धीरे क्या होता है एक तरह का इंट्रोस्पेक्शन कहते हैं ना हम लोग आत्मा आत्मविचार करना शुरू करते हैं कि ठीक है बाबा हम कहाँ पे गलत कर रहे हैं तो ठीक है हम नया साधना शुरू करते हैं हनुमान चालीसा करते हैं।
आत्मनिरीक्षण।
वैसे मैं कुछ कुछ साधना शुरू किया गायत्री मंत्र कि कुछ तो हो रहा है तो फिर बाबा इस तरह बाबा हमें करेक्ट भी करते हैं। वो सब करना शुरू किया फिर फिर भी बाबा इग्नोर कर रहे हैं। तो ऐसा दो महीना तीन महीना हो गया। तीन महीना एक बहुत ही लंबा काल होता है क्योंकि जब बाबा जा रहे हैं हर दिन और बाबा आजू बाजू को देख रहे हैं लेकिन तुम्हें नहीं देख रहा तब लग रहा है कि सब कुछ तो गड़बड़ है। तो एक दिन ऐसा आया चार पाँच महीने के बाद पाँच महीने के बाद कि अंदर से मैं हार मतलब शांत हो चुका था। और बाबा का कार आगे जा चुका था और कहते हैं ना जैसे कि पानी के अंदर एक बबल निकलता है एक अंदर से एक विचार आया बाबा I and you are one. एक अंदर से मैं सोचा नहीं था अंदर से एक I and you are one Baba. और जैसे वो थॉट मेरे अंदर आया ना बाबा पीछे मुड़ के मेरे को देखे।
ओ वाह।
और मुड़ के देखते गया उनका उनका गर्दन भी ऐसे ऐसे और देखते गए कंटिन्यूस पाँच सेकंड और मैं तुरंत ना रोने लग गया। उस क्षण के लिए ना बाबा ने मुझे पाँच महीना तैयार किया था क्योंकि क्योंकि अगर किसी को अवॉइड करना है ना तो क्या हाँ अगर हम डिस्कोर्स में पढ़ते हैं I and you are one कितना बार पढ़े होंगे लेकिन वो जो मोमेंट था ना तो दर्शन में ना कभी कभी बिना बिना बोले भी बाबा किस प्रकार हमें अंदर से ना जो जो ये जो एक्सपीरियंस है ना इसको प्राइसलेस है। उसके बाद ये जो भगवान की हाँ पीछे भागना बाबा मुझे देखो मेरा लेटर लो वो थोड़ा कम हो गया क्योंकि बाबा ने कहा कि स्टार्ट प्रैक्टिसिंग this ये प्रैक्टिस करना मैं और तुम एक हो ठीक है तुम कहाँ भाग रहे हो तुम्हारे अंदर ही हूँ मैं मैं तुम्हारा आत्माराम हूँ। तो ये बहुत ही सुंदर अनुभव था। फिर उसके बाद धीरे धीरे ऑफकोर्स 2011 अप्रैल आया और बाबा फिर बाबा ने समाधि लिया। लेकिन एक तरह से कहते हैं ना कि प्रिपरेशन बाबा ने शुरू कर दिया था। ऐसे कितने स्टूडेंट्स में जब मैं वार्तालाप करता हूँ एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ तो ब्यूटीफुल एक्सपीरियंस पता चलता है हर एक व्यक्ति का। जितना हम कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं बाबा की तरफ बाबा उतना एक्सपीरियंस देते हैं और अपने तरीके से देते हैं क्योंकि जो हार्ट टू हार्ट रहता है।
हमारी आध्यात्मिक उन्नति जो हमको दस जन्म लगता जितनी उन्नति करने के लिए, वो दस मिनट में हो सकता है, दस सेकंड में हो सकता है।
करने में दस मिनट में
और और मुझे लगता है ये जब भगवान शरीर शारीरिक रूप में थे तब हुआ है, लेकिन अभी भी वो हो रहा है, अभी भी हो रहा है।
अभी भी हो रहा है, बिल्कुल।
और ये सबको अपनी तौर से एक्सपेरिमेंट करना है, अपनी तौर से अनुभव करना है। प्रज्वल जी, आपका क्या अनुभव रहा है ये भगवान महसूस अंदर से करने का?
हाँ, एक डिवोटी का आपको एक अनुभव बांटना चाहूँगा कि एक डिवोटी थे और स्वामी किसी कारण उनको देख नहीं रहे थे, उनको स्वामी उनको देख नहीं रहे थे, अवॉइड कर रहे थे और बहुत समय तक ये चलता रहा। और <clears throat> कभी-कभी तो उस डिवोटी को ऐसा भी लगता था कि शायद स्वामी मुझे दिख रहे हैं, शायद स्वामी मुझे बुला रहे हैं। पर जब वो अपने आसपास लोगों को देखता था कि और उसको उनको लगता था कि हाँ, ये सिर्फ मेरी शिकायत नहीं है, ये जो भी मेरे आसपास बैठे हैं वो सबकी शिकायत है कि कि शायद शायद स्वामी मुझे बुला रहे हैं। तो एक वो डिवोटी उस तड़प से, उस स्वामी के ना दिखने के तड़प से, उस एग्नी से उनको एक कविता का रूप मिला था, वो बाद में जाके एक गज़ल बना। तो मैं कुछ पंक्तियां हैं, मैं आप लोगों को सुनाना चाहूँगा।
ज़रूर ज़रूर।
<clears throat> ज़रूर आँख ने मेरे मुझे भरमाया है, ज़रूर आँख ने मेरे मुझे भरमाया है। ऐसा क्यों लगता है तूने मुझे बुलाया है कि ये मेरी शिकायत हो ऐसे बात ही नहीं, कि ये मेरी शिकायत हो ऐसे बात ही नहीं। हर कोई समझता है कि तूने उसे बुलाया है, ज़रूर आँख ने। तो वो जो मोमेंट था, वो जो क्षण था जब स्वामी चले गए, शायद मेरे लिए, हाँ, फिजिकली जब स्वामी अपने पार्थिव शरीर को छोड़ के चले गए, तो शायद उस, उस, उस मोमेंट के लिए, उस क्षण के लिए कोई भी तैयार नहीं था।
फिजिकली स्वामी शारीरिक शरीर,
मैं तो बिल्कुल भी नहीं था, क्योंकि मैं तो एक छोटा सा बच्चा था और मन में, हाँ, तो आ, मैं बाल विकास का स्टूडेंट था और मन में बहुत सारे you know doubts, बहुत सारे शंकाएं, बहुत सारे सवाल थे।
हम लोग अभी भी सभी लोग छोटे बच्चे ही हैं स्वामी के सामने।
कि क्या भगवान भी ऐसे जा सकते हैं क्या?
हम्म।
तो हमारी जो स्थिति था उसको देखकर हमारे जो बाल विकास गुरु थे वो हमसे पूछते थे कि क्या हुआ, तो हम बोलते थे कि अरे स्वामी ऐसे कैसे चले गए, अभी तो हमने उनसे उनको उनको ठीक तरह से देखा भी नहीं है, उनको ठीक तरह से सुना भी नहीं है, तो ऐसे कैसे जा सकते हैं। तो वो लोग बोलते थे कि वो पूछते थे हम हमसे कि क्या तुम स्वामी से प्यार करते हो? तो हम बोलते थे हाँ हम स्वामी से प्यार करते थे। क्या तुम सच में स्वामी से प्यार करते हो? तो हम बोलते थे हाँ हम स्वामी। क्या तुम स्वामी के फॉर्म से प्यार करते थे कि स्वामी से प्यार करते थे? तब हम कुछ जवाब नहीं दे पाते थे। तो वो उस टाइम पे हमारे जो बाल विकास गुरु थे उन्होंने एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ बोली थी कि जो स्वामी तुम देख रहे हो, फोटोज़ में देख रहे हो, और जो प्रशांति निलय में है, जो जिन्होंने एक यू नो ह्यूमन फॉर्म में आकर सबको दर्शन संभाषण स्पर्शनम दिया है, अगर तुम उनको प्यार करोगे तो तुम्हारे मन में ये सारे सवाल आएंगे। पर जो स्वामी तुम्हारे अंदर है उनको ढूंढो, और अगर वो तुमको मिले तो तुम्हारे मन में कोई ऐसे सवाल नहीं आएंगे, कोई शंकाएं नहीं होंगी। तब मुझको लगा कि हाँ एक्चुअली स्वामी कहीं पे भी नहीं गए, स्वामी बिल्कुल यही है। मैं आपको बहुत सारे उदाहरण दे सकता हूँ। एक उदाहरण मैं आप लोगों को देना चाहूँगा कि एक डिवोटी, तो ये 2011 की बात की बात है, भजन हो रहे थे। अब जनरली भजन ग्रुप में क्या होता है कि जब तक पंडित जी नहीं आते तब तक हमको भजन करता करते रहना चाहिए। तो प्रीवियसली कुछ भजन फिक्स्ड रहेंगे और जो अंतिम के जो भजन है वो ऑन द स्पॉट भी फिक्स हो सकता है, आपको पता है। तो आ, क्या हुआ था कि आ, हमारे जो रवि सर है और जो अमेय सर है वो लोग, तो पेयर सिंगिंग होता था तब, तो पेयर सिंगिंग हो रहा था और उन्होंने लास्ट मोमेंट में डिसाइड किया कि हम शंभो मुरारे ये भजन गाएंगे, और उन्होंने ये भजन गाया, भजन ख़त्म हो गया। और उसके एक दो दिन बाद एक डिवोटी उनको आके मिलते हैं और उनसे बोलते हैं कि आपको पता है स्वामी यही है, स्वामी एकदम परती में है। तो उन लोगों ने पूछा कि आपको ऐसा क्यों लगा? तो वो बोलते हैं कि जब वो 2007 में आए थे परती और स्वामी वहाँ पे थे और उन्होंने स्वामी को एक लेटर दिया था और स्वामी ने उस लेटर को एक्सेप्ट किया था, और जब वो स्वामी उस लेटर को एक्सेप्ट कर रहे थे तब बैकग्राउंड में शंभो मुरारे बज रहा था और कोई गा रहा था। तो जब वो फिर से परती आए स्वामी के 2011 के बाद, तब उन्होंने स्वामी से प्रार्थना की थी कि स्वामी अगर आप है तो आज ये भजन होगा, और एक्चुअली में ये भजन हुआ।
ये वाला भजन होना चाहिए।
तो हम जो भी भजन ग्रुप में जो भजन फिक्स करते हैं या हम जो भजन गाते हैं वो हम नहीं गाते, हम हमको गवाया जाता है। और हाँ, पर बाबा हाँ, बाबा हमको गवाते हैं।
हमें लगता है कि हम गा रहे हैं <laughs> और बाबा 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 ऐसे।